नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC ने Assistant Architect के पदों पर निकाली भर्ती। बिहार में बागवानी महोत्सव 2024 हुआ शुरू। बिहार में इस योजना से कई जिलों को बाढ़ से मिलेगी राहत। बिहार के नियोजित शिक्षकों पर शिक्षा विभाग कार्रवाई की कर रहा तैयारी। पेटीएम पेमेंट बैंक की सेवाओं को आरबीआई ने 15 दिनों तक बढ़ाया। स्मार्टफोन को समय पर नहीं किया है अपडेट तो हो सकते हैं ये नुकसान। इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम है मजबूत स्थिति में। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC ने Assistant Architect के पदों पर निकाली भर्ती। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा Assistant Architect के पदों पर भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती कुल 106 पदों पर आई है। भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया 21 फरवरी से शुरू होगी और आवेदन करने की अंतिम तारीख 11 मार्च है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website bpsc.bih.nic.in पर जाकर विशेष जानकारी ले सकते हैं। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों के शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उन्होंने Architect में स्नातक किया हो, साथ ही काउंसिल ऑफ Architecture नई दिल्ली में रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है। चयनित उम्मीदवारों को लेवल 9 के वेतन दिए जाएंगे। उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा के आधार पर होगा। इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसकी अधिसूचना को देख सकते हैं। बिहार में बागवानी महोत्सव 2024 हुआ शुरू। बीते ही दिन पटना के गांधी मैदान में बागवानी महोत्सव 2024 का उद्घाटन विजय कुमार सिन्हा द्वारा किया गया है। यह महोत्सव 18 फरवरी तक रहने वाला है। बता दें कि इस संबंध में सोशल मीडिया एक्स पर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के आधिकारिक हैंडल पर जानकारी साझा की गई है। इस महोत्सव में मुख्य आकर्षण के रूप में उद्यानिक उत्पाद का आकर्षण स्टॉल सह बिक्री केंद्र होगा। फल और सब्जी में नक्काशी प्रतियोगिता, कलात्मक पुष्प सज्जा, बच्चों के लिए फैंसी ड्रेस और चित्रकला प्रतियोगिता, क्विज प्रतियोगिता, बिहारी व्यंजनों का स्वाद, सेहत पर विशेष कार्यशाला, कृषकों या बागवानों के ज्ञानवर्धन के लिए विशेषज्ञों द्वारा तकनीकी सत्र और विभिन्न प्रकार के सब्जी बीज की बिक्री और प्रदर्शनी देखने को मिलेगी। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे शेरगढ़ किला के बारे में। इस किले को लोग भरपुरा जिला के नाम से भी जानते हैं। यह किला बिहार के सासाराम के चेनारी ब्लॉक के मल्हीपुर में स्थित है। इस किले का निर्माण शेरशाह सूरी द्वारा kaimur पठार पर करीब 800 फीट ऊंची पहाड़ी पर करवाया गया था। इस किले के पास से दुर्गावती नदी का बहाव देखने को मिलता है। इस किले का क्षेत्रफल 16 किलोमीटर स्क्वायर के करीब में फैला हुआ है। इसके मुख्य द्वार पर आपको 5 छोटे गुंबद देखने को मिलेंगे। इस किले के प्रवेश द्वार पर ही आपको रानी पोखरा नाम का झील भी देखने को मिल जाएगा। यदि आपको ऐतिहासिक इमारतों और किलों को देखने का शौक है तो आप यहाँ आ सकते हैं। इस किले से प्राकृतिक नज़ारे भी बेहद ही प्रिय लगते हैं।
बिहार के इस योजना से कई जिलों को बाढ़ से मिलेगी राहत। बिहार के कई जिलों में बाढ़ का प्रभाव कम करने और सिंचाई समेत ग्राउंड वाटर लेवल को पहले से बेहतर करने के लिए तीन नदी जोड़ योजनाओं पर काम चल रहा है। इस योजना से बिहार के पूर्वी चंपारण, muzaffarpur, sitamarhi, sheohar, samastipur, गोपालगंज, सिवान और saran जिले को फायदा मिल सकता है। बता दें कि इस योजना को जल संसाधन विभाग के देखरेख में पूरा किया जा रहा। इसकी अनुमानित लागत 321 करोड़ के करीब की है। उम्मीद है कि ये तीन नदी जोड़ योजना का कार्य 2025 तक पूरा हो जाएगा। प्रदेश में बागमती बूढ़ी गंडक के नदी जोड़ योजना के निर्माण का कार्य चल रहा है। इसके निर्माण से पूर्वी चंपारण, muzaffarpur, sitamarhi और sheohar जिले में बाढ़ के प्रभाव से लोगों को राहत मिलेगी। साथ ही गोपालगंज के हीरा पाकड़ के पास गंडक नदी से शुरू कर हासिलपुर के पास गंगा नदी तक लिंक चैनल का निर्माण किया जाना है। 17 से 19 फरवरी तक होगा नागी पक्षी महोत्सव। दक्षिण बिहार के जमुई जिले में स्थित नागी पक्षी सेंचुरी में 17 से 19 फरवरी तक नागी पक्षी महोत्सव 2024 का आयोजन हो रहा है। इसकी जानकारी आईपीआरडी बिहार ने अपने सोशल मीडिया एक्स के जरिए दी है। सोशल मीडिया एक्स पर आईपीआरडी बिहार द्वारा एक वीडियो भी शेयर किया गया है। इस वीडियो के जरिए नागी पक्षी सेंचुरी की विशेषता बताई गई है। बता दें कि सेंचुरी में कई विदेशी पक्षी मेहमान के रूप में आते हैं, जिनमें साइबेरिया, मंगोलिया और मध्य एशिया से आने वाले पक्षी शामिल हैं। इस प्रवासी पक्षियों में red neck ibis, Indian roller, Asian green bee eater आदि शामिल हैं। इस महोत्सव के जरिए हमें इन पक्षियों के महोत्सव को समझाया जाता है कि मीलों की यात्रा करके आने वाले ये अद्भुत और खूबसूरत पक्षी हमारे पर्यावरण के लिए कितनी महत्वपूर्ण है। बिहार के नियोजित शिक्षकों पर शिक्षा विभाग कार्रवाई की कर रहा तैयारी। बिहार में 500 से भी अधिक ऐसे नियोजित शिक्षक चिन्हित किए गए हैं जिनकी नौकरी जाने का खतरा बना हुआ है। इस संबंध में जिलों को भी शिक्षा विभाग द्वारा निर्देश दिया गया है। विभाग ने इस संबंध में बताया है कि राज्य में पाँच ऐसे शिक्षक हैं जो छह महीने से ज्यादा से गायब हैं। इसमें से तेरह शिक्षकों को भी बर्खास्त किया गया है, जबकि दस टीचर निलंबित किए गए हैं। विभाग द्वारा बताया गया है कि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने की तैयारी चल रही है, लेकिन इससे पहले इन गायब हुए शिक्षकों पर विभाग कार्रवाई की तैयारी कर रहा है ताकि इन्हें किसी भी सूरत में राज्यकर्मी का दर्जा न मिल सके। पेटीएम पेमेंट बैंक की सेवाओं को आरबीआई ने 15 दिनों तक बढ़ाया। पेटीएम पेमेंट्स बैंक को भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा सेवाएं जारी रखने के लिए और 15 दिन का समय दिया गया है। इसके तहत किसी भी ग्राहक खाते, प्रीपेड उत्पाद, वॉलेट और फास्टैग में जमा या टॉप अप स्वीकार नहीं करने के आदेश की अंतिम तारीख 15 मार्च तक कर दी गई है। इस संबंध में आरबीआई द्वारा शुक्रवार को कहा गया है कि व्यापारियों सहित ग्राहकों के हित को ध्यान में रखते हुए ये निर्णय लिया गया है ताकि वे वैकल्पिक व्यवस्था करने और व्यापक सार्वजनिक हित के लिए थोड़े समय और ले सके।
सिवान स्थित डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के आवास में पर्यटकों की सुविधा को देखते हुए चल रहा विकास कार्य। देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार के सिवान में रहने वाले थे। यहाँ मौजूद बाबू राजेंद्र प्रसाद के पैतृक आवास की अब मूलभूत सुविधाओं से लैस करने की तैयारी चल रही है, जिसके तहत पानी, बिजली, शौचालय, पाथवे, गार्डन के साथ साथ पेंटिंग और बाउंड्री का पूरा काम हो चुका है। साथ ही जीरादेई में मौजूद इनकी पैतृक आवास में और भी कई विकास के कार्य करने की तैयारी है। बता दें कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में जानने के लिए कई पर्यटक यहाँ पहुंचते हैं, लेकिन मूलभूत सुविधा नहीं होने पर लोगों को कई परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। लेकिन अब इन विकास कार्यों से आने वाले पर्यटकों को अधिक परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। बिहार के ईशान किशन रणजी ट्रॉफी 2024 के आखिरी राउंड में नहीं हुए शामिल। बीसीसीआई द्वारा इशारों इशारों में ही स्टार विकेट कीपर बल्लेबाज ईशान किशन को घरेलू क्रिकेट खेलने के निर्देश दिए गए थे। बावजूद इसके ईशान किशन ने रणजी ट्रॉफी 2024 के आखिरी राउंड में हिस्सा नहीं लिया। बता दें कि झारखंड की प्लेइंग 11 में ईशान किशन को राजस्थान के खिलाफ एलिट ग्रुप ए मैच में शामिल नहीं किया गया है। मालूम हो कि साउथ अफ्रीका में टेस्ट सीरीज से मानसिक थकान की वजह से ईशान किशन ने ब्रेक लिया था, लेकिन इस ब्रेक के बाद इन्होंने अब तक झारखंड के लिए रणजी ट्रॉफी में इन्होंने एक भी मैच नहीं खेले। बता दें कि भारतीय टीम में ईशान किशन का चुनाव अफगानिस्तान के खिलाफ घरेलू टी ट्वेंटी सीरीज और इंग्लैंड के खिलाफ चल रही टेस्ट सीरीज के लिए भी नहीं हुआ था। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे अब्दुल कयूम अंसारी के बारे में। इनका जन्म 1 जुलाई वर्ष 1905 में बिहार के डेहरी ऑन सोन में एक मोमीन परिवार में हुआ था। ये भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सहभागी और सामाजिक कार्यकर्ता थे। राष्ट्रीय एकता, धर्मनिरपेक्षता और सांप्रदायिक सद्भाव के लिए जाने जाते हैं। जब मुस्लिम लीग द्वारा भारत से अलग एक मुस्लिम राष्ट्र के निर्माण की मांग की गई थी, तब अब्दुल कयूम अंसारी ने इस मांग का जमकर विरोध किया था। ये क्रांतिकारी होने के साथ ही कुशल पत्रकार, लेखक और कवि भी थे। विशेष विद्यालय अध्यापक परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र हुआ जारी, तेईस और चौबीस को होगी परीक्षा। विशेष विद्यालय अध्यापक परीक्षा का प्रवेश पत्र बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जारी कर दिया गया है। बिहार बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अभ्यर्थी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि इसकी परीक्षा तेईस और चौबीस फरवरी को ऑनलाइन तरीके से दो पालियों में आयोजित होगी। यदि इस प्रवेश पत्र को डाउनलोड करने में किसी प्रकार की परेशानी हो रही है तो आप बोर्ड के हेल्प डेस्क पर जाकर अधिक जानकारी ले सकते हैं। बता दें कि विशेष विद्यालय अध्यापक के लिए छह हजार सीटों के लिए परीक्षा ली जा रही है। चयनित होने वाले ये विशेष शिक्षक दिव्यांग बच्चों को पढ़ाएंगे। स्मार्टफोन को समय पर नहीं किया है अपडेट तो हो सकते हैं ये नुकसान। आज के समय में हर किसी के हाथ में स्मार्टफोन होना आम बात है। आपने देखा होगा कि आपके फोन में समय समय पर स्मार्टफोन को अपडेट करने को लेकर समय समय पर नोटिफिकेशन आते रहते हैं। स्मार्टफोन को अपडेट करते रहने से आपका फोन आने वाले नए फीचर से अपडेट होता रहता है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि कई लोग अपने फोन को समय समय पर अपडेट नहीं करते। लेकिन आपको बता दें कि ऐसा करने से आपके स्मार्टफोन को नुकसान पहुंच सकता है। यदि आप इसे समय से अपडेट नहीं करते हैं तो साइबर अपराधी इसे निशाना बना सकते हैं। इसके अलावा हैंगिंग और आपके फोन में ओवर हीटिंग की समस्या भी पैदा हो सकती है।
कई दुर्लभ प्रजाति के पक्षियों से गुलजार हुआ पश्चिम चंपारण का सरैया मान पक्षी विहार। इन दिनों पश्चिम चंपारण के सरैया मान पक्षी विहार में कई दुर्लभ पंछी देखने को मिल रहे हैं। बता दें कि यहाँ की आबो हवा पंछियों के लिए काफी अनुकूल बताई जाती है। इस पक्षी विहार में आने वाले ये मेहमान पक्षी दर्जनों किस्म के हैं। सर्दियों के दौरान यहाँ पर तो साइबेरियन पक्षियों का जमावड़ा भी देखने को मिलता है, लेकिन एक सर्वे के मुताबिक इस बार कई अन्य प्रजाति के पक्षी भी देखने को मिल रहे हैं। आने वाले पर्यटकों को यहाँ 45 प्रजाति की 3000 पंछियां देखने को मिल जाएंगी। बता दें कि इस पक्षी विहार में आने वाले इन दुर्लभ पक्षियों में gadwal, the osprey, lesser whistling duck, the black capped kingfisher शामिल हैं। बारिश के बाद प्रदेश का मौसम हुआ साफ। प्रदेश के कई जिलों में बारिश के बाद अब मौसम साफ होता नजर आ रहा है। दोपहर में चमकीले धूप देखने को मिल रहे हैं। बीते दिन तो प्रदेश के कई जिलों में घना कुहासा छाया हुआ था। साथ ही प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश के कारण ठंड में थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिली थी, लेकिन अब मौसम सामान्य हो चुका है। लेकिन 20 फरवरी के बाद से लगातार दो या तीन दिनों तक बारिश की संभावना जताई जा रही। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश में आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में अधिकतम तापमान 26 से 28 डिग्री और न्यूनतम तापमान 10 से 12 डिग्री रहने की संभावना है। patna पहुंचे प्रसिद्ध बॉलीवुड कलाकारों ने बिहार को लेकर कही ये बात। कला संस्कृति एवं युवा विभाग बिहार सरकार के सौजन्य से patna के हाउस ऑफ वैरायटी थिएटर में कोम्पल मुंबई की प्रस्तुति से कुछ पन्ने नाटक का मंचन करने के लिए बॉलीवुड कलाकार सीमा पाहवा और विवान शाह patna पहुंचे। इस दौरान आयोजित संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए सीमा पाहवा ने कहा कि आज का नाटक साहित्यिक कहानियों पर आधारित है। इस तरह की कहानियों पर नाटक करने का हमारा मकसद यह है कि जो साहित्य किताबों में बंद होकर लाइब्रेरी तक ही सीमित है, उस साहित्य को लाइव होकर प्रस्तुत करें ताकि उन कहानियों को देखा, सुना और समझा जा सके और उसे एंजॉय किया जा सके। उन्होंने आगे कहा कि patna के लोग साहित्य को ज्यादा समझते हैं क्यों, क्योंकि वे हमेशा से ही साहित्य से जुड़े रहे हैं। बहुत सारा साहित्य बिहार से मुंबई तक पहुंचा है। अपनी मांगों को लेकर 20 फरवरी को आशा कार्यकर्ता करेंगे विधानसभा का घेराव। नौ सूत्री मांगों को लेकर बिहार राज्य आशा ममता कार्यकर्ता संघ के तरफ से हड़ताल की गई है। दरअसल इन आशा कार्यकर्ताओं का आरोप है कि महागठबंधन की सरकार के दौरान इन्हें आश्वासन दिया गया था कि इन्हें सरकारी सेवक घोषित किया जाएगा, साथ ही इनके मानदेय में भी बढ़ोतरी होगी, लेकिन एनडीए की सरकार बनते ही इनकी मांग पर अब ध्यान नहीं दिया जा रहा। इसलिए इन्होंने तय किया है कि ये 20 फरवरी को विधानसभा का घेराव करेंगी ताकि अपनी मांग एक बार फिर से सरकार को याद दिला सके। बता दें कि अपनी मांगों को लेकर जिद पर बैठी आशा कार्यकर्ता आंदोलन को लेकर पूरी तरह से डटी हुई दिखाई दे रही। इस बात की जानकारी आशा फैसिलिटेटर संघ की जिलाध्यक्ष यशोदा देवी ने दी है।
लोकसभा चुनाव से पहले सोशल मीडिया पर निगरानी शुरू। लोकसभा चुनाव आते ही सोशल मीडिया साइट्स पर निगरानी शुरू कर दी गई है ताकि चुनाव को निष्पक्षता पूर्ण और बिना किसी परेशानी के करवाई जा सके। इसे लेकर सोशल मीडिया सेल का आर्थिक अपराध इकाई द्वारा गठन भी किया गया है, जो 24 घंटे तक इसकी सोशल मीडिया की गतिविधियों पर नजर रखेगी। इसका गठन एसपी साइबर के नेतृत्व में किया गया है, जिसमें तीन शिफ्टों में तीन डीएसपी समेत पंद्रह लोग काम करेंगे। आने वाले सप्ताह से ये सेल अपने फॉर्म में काम करना शुरू कर देंगे। उसके बाद इस सेल के नंबर और ईमेल आईडी को सार्वजनिक कर दिया जाएगा ता, ताकि आम लोग इससे जुड़ सके और कई तरह की सूचनाएं दे सके। बता दें कि सेल का उद्देश्य सोशल मीडिया के दुरुपयोग और दुष्प्रचार को रोकना है, साथ ही चुनाव के दौरान होने वाले अवांछित गतिविधियों पर नकेल कसना है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा में राहुल गांधी के साथ आए तेजस्वी ने केंद्र सरकार पर साधा निशाना। भारत जोड़ो न्याय यात्रा के तहत जब राहुल गांधी kaimur और सासाराम दौरे पर पहुंचे थे तो इस दौरान उनके साथ तेजस्वी यादव भी इस रैली में शामिल हुए। दोनों ने मिलकर किसान न्याय महापंचायत का आयोजन किया, साथ ही रैली को भी संबोधित किया। इस दौरान तेजस्वी यादव ने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना भी साधा। तेजस्वी यादव ने पीएम मोदी पर भड़ास निकालते हुए कहा कि किसान चाहते हैं कि पीएम मोदी ने अपना दो मिनट का वक्त दे ताकि ये अपना दुखड़ा पीएम मोदी के सामने रख सके, लेकिन पीएम मोदी के पास इस चीज के लिए समय नहीं है। पीएम मोदी प्रियंका चोपड़ा से जरूर मिलेंगे, लेकिन उनके पास हमारे किसान भाइयों से मिलने का समय नहीं है। आगे तेजस्वी यादव ने आरोप लगाए कि ये लोग नफरत की राजनीति करते हैं और झूठ बोलने के होलसेलर हैं। वहीं इस दौरान तेजस्वी ने नीतीश कुमार पर भी जोरदार हमला किया। नीतीश कुमार के वापसी पर लालू यादव के बयान के बाद सम्राट चौधरी का बयान आया सामने। बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने नीतीश के महागठबंधन में वापसी के सवाल पर कहा था कि दरवाजा हमेशा खुला ही रहता है। लालू यादव के इस बयान के बाद बीजेपी नेता और बिहार के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी का बयान सामने आया है। दरअसल सम्राट चौधरी से लालू यादव के इस बयान पर जब सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि ये नीतीश कुमार जी को तय करना है कि उन्हें भाजपा के साथ रहना है या राजद के साथ। इस बात को नीतीश कुमार के अलावे इस बात को तय करने का जवाबदेही किसी दूसरे को नहीं हो सकता। बता दें कि सम्राट चौधरी का यह बयान तब सामने आया है जब वे भाजपा के केंद्रीय बैठक में शामिल होने दिल्ली जा रहे थे। मुख्य विपक्षी दल बनी राजद की राबड़ी देवी और सुनील सिंह को मिली ये जिम्मेदारी। बिहार में महागठबंधन की सरकार टूटने के बाद अब राजद विपक्ष की भूमिका में नजर आ रहा। अब इस विपक्षी दल में बिहार विधान परिषद में नेता विरोधी दल राबड़ी देवी को बनाया गया है। वहीं विरोधी दल के सचेतक राजद कोटे से एमएलसी सुनील कुमार सिंह बने हैं। इसके अलावा तेजस्वी यादव विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में नजर आ रहे हैं। ये जनता के मुद्दे को विधानसभा विपक्ष के नेता के तौर पर उठाने का काम करेंगे। साथ ही विधानसभा के अलावा राजद विधान परिषद में भी विरोधी पक्ष के रूप में बड़ी भूमिका निभाएंगे।
इंग्लैंड के खिलाफ तीसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम है मजबूत स्थिति में। राजकोट में भारत और इंग्लैंड के बीच टेस्ट मैच में के दूसरे दिन के खेल समाप्त हो चुके हैं। इंग्लैंड ने दो विकेट पर 207 रन दूसरे दिन के अंत तक बना लिए हैं। वहीं अभी भी दो सौ अड़तीस रनों की बढ़त भारतीय टीम के पास है। बेन डकेट 133 रन बनाकर इंग्लैंड के लिए क्रीज पर खेल रहे हैं। इनका साथ दे रहे जो रूट 9 रन बनाकर नाबाद लौटे हैं। बता दें कि रोहित शर्मा और रविंद्र जडेजा के शतकों और सरफराज के बासठ, जुरेल के छियालीस रनों की मदद से टीम इंडिया ने पहली पारी में 445 रन बनाए। रविचंद्रन अश्विन ने टेस्ट क्रिकेट में अपने 500 विकेट पूरे कर लिए हैं। वह एक ऐसा करने वाले भारत के दूसरे गेंदबाज हैं। उनसे पहले सिर्फ अनिल कुंबले ने ऐसा किया था। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन 1670 में शिवाजी ने मुगलों के कब्जे वाले सिंहगढ़ किले को जीता था। आज के ही दिन वर्ष 1915 में गांधी जी ने पहली बार शांति निकेतन का दौरा किया था। आज के ही दिन वर्ष 1931 में लॉर्ड इरविन ने गांधी जी का स्वागत वायसराय निवास में किया था। आज के ही दिन वर्ष 2007 में महिला उत्थान को समर्पित और वयोवृद्ध गांधीवादी श्रीमती अरुणा बेन देसाई का गुजरात में निधन हुआ था। आज के ही दिन वर्ष 2009 में चुनाव आयोग ने अंतिम चरण में मतदान समाप्त होने तक एग्जिट पोल के प्रसारण पर रोक लगा दी थी। आज के ही दिन वर्ष 1935 में जाने माने भारतीय फिल्म निर्देशक रवि टंडन का जन्म हुआ था। आज के ही दिन वर्ष सत्रह सौ बिरानवे में प्रसिद्ध क्रांतिकारी और लड़का विद्रोह के आरंभकर्ता बुद्धू भगत का जन्म हुआ था। आज के ही दिन वर्ष अठारह सौ इक्यासी में भारत के विशिष्ट निबंधकारों में से एक पूर्ण सिंह का जन्म हुआ था। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे भारतीय साइबर अपराध के नाम पर वायरल हो रहे इस लेटर के बारे में। भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र और सीबीआई सीओ के नाम पर एक लेटर लोगों के बीच सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा, लेकिन आपको बता दें कि ये लेटर पूरी तरह से फर्जी है। साइबर ठग इस लेटर को लोगों तक मैसेज या ईमेल के जरिए पहुंचा रहे हैं, लेकिन बता दें कि भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र द्वारा ऐसा कोई लेटर प्रसारित नहीं किया गया है। इसके जरिए आप साइबर अपराध के शिकार हो सकते हैं, इसलिए ऐसे लेटर पर विश्वास न करें। इस संबंध में पीआईबी फैक्ट चेक ने भी अपने सोशल मीडिया पोस्ट एक्स के जरिए इसे शेयर किया है, जहां इस लेटर को फेक बताया गया है। इसलिए सोशल मीडिया पर प्रसारित हो रहे ऐसी खबरों पर विश्वास करने से पहले एक बार इसे सत्यापित जरूर कर लें। भारतीय बाजार लगातार चौथे कारोबारी सत्र में बढ़त के साथ हुआ बंद। 16 फरवरी को भारतीय बाजार लगातार चौथे कारोबारी सत्र में बढ़त के साथ बंद हुआ है। इस दौरान बाईस हजार से ऊपर निफ्टी बंद हुआ, तो वहीं सेंसेक्स तीन सौ छिहत्तर दशमलव दो छह अंक या शून्य दशमलव पांच फीसदी की तेजी को लेकर बहत्तर हजार चार सौ छब्बीस दशमलव छह चार पर बंद हुआ। निफ्टी की बात करें तो ये एक सौ उनतीस दशमलव नौ शून्य अंक या शून्य दशमलव पांच नौ फीसदी की बढ़त के साथ बाईस हजार चालीस दशमलव सात शून्य पर बंद हुआ है। इस दौरान जहां 1950 के लगभग में शेयर बढ़े, तो वहीं दूसरी तरफ तेरह सौ सड़सठ के करीब में शेयर गिरे हैं। निफ्टी में जिन शेयरों में बढ़ोतरी हुई है उनमें Wipro, M and M, S B I life insurance, Adani ports और मारुति सुजुकी शामिल रहे।
मेड इन इंडिया स्मार्टफोन को लेकर आईटी मंत्री ने वित्त मंत्री को लिखा पत्र। वैश्विक बाजार में प्रमुख स्मार्टफोन निर्यात केंद्र के रूप में भारत खुद को स्थापित करने की पूरी कोशिश कर रहा। इस संबंध में एक रिपोर्ट सामने आई है, जहां मेड इन इंडिया स्मार्टफोन के संबंध में आईटी मिनिस्टर ने एक पत्र लिखा है। रॉयटर्स के एक रिपोर्ट के मुताबिक वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन को आईटी मिनिस्टर चंद्रशेखर ने एक गोपनीय पत्र लिखा। इस पत्र के जरिए उन्होंने कहा कि भारत का मोबाइल फोन उत्पादन प्रतिवर्ष 100 अरब डॉलर से अधिक तक ले जाने का लक्ष्य है, जिसमें से 50% निर्यात किया जाता है। एक नई रणनीति की जरूरत है, लेकिन टैरिफ बाधा बन रहे हैं, इसलिए हमें अपनी नई महत्वाकांक्षाओं के अनुरूप टैरिफ नीति में बदलाव करने की जरूरत है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, कहां पर केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई का ऑफिस स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन ए है संयुक्त अरब अमीरात, ऑप्शन बी है सऊदी अरब, ऑप्शन सी है कुवैत, ऑप्शन डी है ईरान। इसका सही उत्तर है संयुक्त अरब अमीरात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर भारत मार्ट का शिलान्यास किया है? ऑप्शन ए है सिंगापुर, ऑप्शन बी है दुबई, ऑप्शन सी है अबू धाबी, ऑप्शन डी है पेरिस। इसका सही उत्तर है दुबई। संतोष ट्रॉफी 2024 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? ऑप्शन ए है अरुणाचल प्रदेश, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन डी है दिल्ली। इसका सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश। श्री उमाकांत चौधरी और जानकी देवी भारत जोड़ो आंदोलन में कहां सक्रिय थे? ऑप्शन ए है दरभंगा, ऑप्शन बी है सासाराम, ऑप्शन सी है पटना, ऑप्शन डी है गया। इसका सही उत्तर है दरभंगा। किस आंदोलन के दौरान पटना में सैनिकों के घरों में घुसकर जबरन उन्हें पकड़कर खींच लाते और सड़क साफ करवाते? ऑप्शन ए है स्वदेशी आंदोलन, ऑप्शन बी है असहयोग आंदोलन, ऑप्शन सी है सविनय अवज्ञा, ऑप्शन डी है भारत छोड़ो आंदोलन। इसका सही उत्तर है भारत छोड़ो आंदोलन। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रंजीत मिश्रा, राजकिशोर यादव, नुन्नू गोलू कुमार, रामनिवास शर्मा, राजीव भट्ट, रामनवमी मांझी, गोनर शर्मा, सादुल्ला पालवी, राजीव कुमार, राजकिशोर महतो, पंकज कुमार दास, मोहम्मद साकिर हुसैन, पूजा कुमारी, सत्यजीत रॉय, छोटू राजा, अर्जुन राम, अतीक खान, गोलू कुमार रिजवान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, बदलते मौसम के साथ आपके क्षेत्र के मौसम की क्या स्थिति है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।